अगर आप भी सहारा इंडिया में निवेश किए हैं या सहारा इंडिया में अपना पैसा जमा किए हैं तो घबराने की कोई बात नहीं, अब आपका पैसा सरकार वापस आपको करेगी। तो अब जाहिर सी बात है, आपके मन में एक विचार आ रहा होगा, एक सवाल हो रही होगी कि आखिर वह पैसा आपके अकाउंट में कैसे मिलेगा, सहारा इंडिया का पैसा पाने के लिए क्या-क्या प्रक्रिया है, क्या-क्या करना पड़ेगा और किस तरीके से आवेदन करने पे कहाँ पे आवेदन किया जाए जिससे आपको सहारा इंडिया में आपका फंसा हुआ पैसा वापस मिल जाएगा। चलिए खबरों के बारे में विस्तृत जानकारी देने से पहले मैं अपना परिचय आपको बता दूं। मेरा नाम है अनिश उपमन्यु और आप देखना शुरू कर दिया है M V online Bihar news. Bharat के गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा एक सहारा इंडिया के अधिकारियों के साथ बैठक की गई, जिस बैठक में यह निर्णय लिया गया कि जो भी सहारा के निवेशक है, यानी जो सहारा में पैसा जमा किए हैं, उनका पैसा वापस किया जाए। तो कुछ आ, मुद्दे हुई, कुछ बातें हुई, कुछ चर्चा हुई और उसमें एक निर्णय निकाला गया कि जिस निर्णय के संबंधित एक पोर्टल बनाया गया, उस पोर्टल के माध्यम से आपको सहारा इंडिया का फंसा हुआ पैसा आपके अकाउंट में वापस मिल जाएगा। तो उस पोर्टल के बारे में भी आप वार्तालाप करेंगे और बताएंगे कि किस किस नियमावली के तहत कैसे आवेदन करेंगे तो आपको सहारा इंडिया में फंसा हुआ पैसा वापस मिल जाएगा। तो चलिए मैं बताता हूँ उस पोर्टल के नाम क्या है और उस पोर्टल के बारे में पूरी विस्तृत जानकारी आपको देंगे और सहारा इंडिया से फंसा हुआ आपका पैसा कैसे वापस मिलेगा इसके बारे में भी आपको हम विस्तृत जानकारी देंगे। तो इस वीडियो को देखते रहिए, इस खबर को देखते रहिए, इस खबर को अंत तक देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि सहारा इंडिया में फंसा हुआ पैसा आपको वापस कैसे मिलेगा और कहां आवेदन करने से आपको पैसा वापस मिलेगा। तो चलिए मैं उस पोर्टल के बारे में बताता हूँ। उस पोर्टल का नाम है केंद्रीय पंजीकरण सहारा रिफंडेबल पोर्टल, यानी कि सहारा रिफंडेबल पोर्टल उसका नाम है, जिसका अमित शाह जो गृह मंत्री हैं उनके द्वारा इस पोर्टल को लॉन्च किया गया। इस पोर्टल को बताया गया, लोगों को बारे में इसकी जानकारी दी गई और कहा गया कि इस पोर्टल के माध्यम से अगर आप आवेदन करते हैं तो आपका पैसा जो सहारा इंडिया में फंसा हुआ है वो वापस मिल जाएगा। आपको मैं बता दूं कि सबसे पहले अगर सहारा का पैसा आपको लेना है तो सबसे पहले लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उसमें एक लिंक रहेगा, उस लिंक को टच करके आप वेबसाइट पर जाइएगा और सबसे पहले पोर्टल को लॉगिन कीजिएगा। फर्स्ट काम आपका पोर्टल को लॉगिन करना है। दूसरा, पोर्टल के होम पेज पर जमाकर्ता पंजीकरण, यानी कि पोर्टल के होम पेज पर जमाकर्ता पंजीकरण पर क्लिक करना पड़ेगा आपको। वो, आ, उसके बाद आपको यहाँ अपना आधार नंबर, यानी कि आधार जो कार्ड है, आधार नंबर आपको डालना पड़ेगा और मोबाइल नंबर डालना होगा, जिसे जो मोबाइल आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है उस मोबाइल को नंबर को डालना है, ताकि आधार जो आपका अपडेट होगा उसके बाद आपको एक ओटीपी मिलेगी। इसके बाद ओटीपी मिलेगी। ओटीपी क्लिक करने के बाद, ओटीपी डालने के बाद रजिस्ट्रेशन पूरा होने पर जमा करता लॉगिन कर क्लिक करेंगे। यानी कि लॉगिन करने के लिए आपको अपना आधार कार्ड डालना पड़ेगा। उसके आधार कार्ड डालने के बाद आपको एक ओटीपी मिलेगा मोबाइल नंबर पे। उस ओटीपी को डालने के बाद आप वेरीफाई होंगे। वेरीफाई करने के बाद आपको लॉगिन करने की अनुमति उस पोर्टल में मिलेगी। इसके बाद फिर से आधार ने लास्ट चार अंक डालना है, यानी कि आधार कार्ड के लास्ट चार अंक को आपको डालना है। उसके बाद फिर आपको ओटीपी आएगी, उस ओटीपी को फिर दर्ज करना है। दर्ज करने के बाद नियम और शर्तों को पढ़ना है और समझना है। कुछ नियम और शर्तें हैं जो सहारा रिफंडेबल पोर्टल है उसका कुछ नियम और शर्तें हैं। उस नियम और शर्तें को आपको पूरी बारीकी से पढ़ना है। पढ़ने के बाद बैंक नेम डालना है, जन्मतिथि डालना है। उसके बाद इसके बाद आपको डिपॉजिट सर्टिफिकेट के साथ क्लेम रिक्वेस्ट फॉर्म भरना है, यानी कि क्लेम करना है आपको कि आपका पैसा जो है वो सहारा इंडिया में है, हम अपने पैसे को वापस लेना चाहते हैं। उसके बाद रिक्वेस्ट फॉर्म भरना है। रिक्वेस्ट फॉर्म भरने के बाद नाम, सदस्य, अपना पूरा मतलब डिटेल भरना है। अपना पूरा डिटेल भरने के बाद आपको आएगा कि वेरिफिकेशन के बाद पूरा डिटेल आप भर लीजिएगा। डिटेल भरने के बाद वेरिफिकेशन होगी। वेरिफिकेशन के बाद इस पर अपनी पासपोर्ट साइज का फ़ोटो, वेरिफिकेशन होने के बाद आपको बोलेगा फ़ोटो डालने के लिए, तो आप फ़ोटो डालिएगा। फ़ोटो डालने के बाद आ, क्लेम लेटर को अपलोड कर देना है, यानी कि जो आ, क्लेम लेटर आप भरिएगा पूरा फिलअप कर दीजिएगा, उस आ, क्लेम लेटर को आपको अपडेट कर देना है। क्लेम लेटर को जैसे ही आप अपडेट कीजिएगा तो अपडेट करने के बाद एक मैसेज आएगा आपके मोबाइल नंबर, जो आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पे एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा, इनकी कंफर्म करने के लिए आपका आएगा कि हाँ आपका जो है वो आ, कर दिया गया। उसके बाद माने कि आपका जो आ, जो भी आप आ, अपना क्लेम वेरीफाई किया है, क्लेम डाले हैं कि सहारा में आपका पैसा फंसा हुआ है, उसके बाद आपको एक मैसेज आएगा। मैसेज वेरीफाई करने के बाद आपको 45 दिनों का क्लेम राशि आपके आधार से जुड़े अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। यानी कि 45 दिन के बाद यह टोटल प्रक्रिया जो है वो 45 दिनों की हो गई। 45 दिनों के बाद आपके अकाउंट में जो है वो पैसा वापस आ जाएगा। सहारा इंडिया में जो आपका पैसा फंसा रहेगा वो पैसा आपको वापस मिल जाएगा। तो अब देखिए एक और बात आपको मैं बता दूं कि सहारा कोऑपरेटिव सोसाइटी की चार सोसाइटी में जिन लोगों ने निवेश किया था, यानी कि कौन-कौन सी वो चार सोसाइटी है उसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ।
पहला है कि चार सहकारिता समिति Sahara credit cooperative society limited, Sahara universe multipurpose society limited, Hamara India credit cooperative society limited और स्टार्स मल्टीपर्पज को कोऑपरेटिव सोसाइटी लिमिटेड में लगभग 2.5 करोड़ लोगों के द्वारा निवेश किया गया पैसा जो है वो निवेश किया गया था। जिसके बाद अमित शाह जो है उन गृह मंत्री अमित शाह जो है उनके द्वारा इस पोर्टल को लॉन्च कर दिया गया और आप समझ गए, पूरे वीडियो को देख लिए, देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से सहारा में फंसे हुए पैसे को आप वापस लीजिएगा। अगर नहीं समझ में आएगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। आगे फिर हम आपको सहारा से जुड़े हुए अपडेट देते रहेंगे। तमाम फिलहाल खबरों के लिए बने रहिए MV online Bihar news के साथ। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर करें, अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट ज़रूर करें ताकि सहारा से जुड़ी हुई तमाम खबरें आपको पल पल के अपडेट मिलता रहे। धन्यवाद।